गुड मॉर्निंग प्यारे बच्चों, सातवीं क्लास के सभी छात्रों का हार्दिक स्वागत है। आज हम जो है हमारा व्याकरण कार्य के अंतर्गत शेष भाग पढ़ेंगे दसवें अध्याय का। यहाँ पत्र लेखनम दिया है। सबसे पहले पत्र में क्या है? प्रार्थना पत्रम, प्रार्थना पत्र मंजूषा में दिए गए शब्दों की सहायता से उचित पद छांट करके रिक्त स्थान भरें। तो ये ये मंजूषा दी है, इसमें मान्याः ज्वरेण विद्यालयम निवेदयामि भवताम अवकाश है, इस तरह के शब्द दिए हुए हैं। तो यहाँ है देखो, सेवायाम मान्या प्रधानाचार्य महोदया डीएवी विद्यालय दिल्ली नगरम। सेवा में माननीय प्रधानाचार्य जी डीएवी विद्यालय दिल्ली नगर। मान्याः महोदया, हे महोदया, सविनयम निवेदयामि, मैं विनम्रता पूर्वक निवेदन करता हूँ। यत गत रात्रे, पिछली रात से, अहम मैं ज्वरेण बुखार से ग्रस्त अस्मि पीड़ित हो गया हूँ। अस्मात् कारणात् इस कारण से अहम मैं विद्यालयम विद्यालय में आगंतुम असमर्थ अस्मि आने में असमर्थ हूँ। अतः दिन द्वयस्य दो दिन की अवकाशम छुट्टी दत्वा देकर माम अनुगृह्णन्तु मुझे अनुगृहित करें। धन्यवादाः आपका धन्यवाद। भवताम शिष्य आपका शिष्य रमेश है, रमेश कक्षा सातवीं। तो ये ये जो खालिस्तान है ये यहाँ से उठा करके आपने या यहाँ से देखते हुए आपने अपनी पुस्तक में भर देने हैं। इसमें थोड़ा सा छोटा प्रिंट दिखाई दे रहा है लेकिन देखने में साफ है। अब दूसरा प्रश्न देखिए, पत्र देखिएगा। मित्रम प्रति, मित्र के प्रति क्या है? उचित शब्दों से रिक्त स्थान भरते हुए पत्र को पुनः पूरा करें। परीक्षा भवनात्, परीक्षा भवन से। यहाँ आप कोई भी तिथि लिख दें, कोई जरूरी नहीं कि यही तिथि लिखी जाए। प्रिय मित्र, हे प्यारे मित्र, सस्नेहम नमो नमः, प्यार के साथ नमस्कार। अत्र कुशलम तत्रास्तु, यहाँ सब ठीक ठाक हैं। अहम पाठ्यपुस्तके, मैंने पाठ्यपुस्तक में एकाम कथाम, विशेषण विशेषण है, ध्यान से देखें, एकाम कथाम अपठम, कहानी को पढ़ा है। मैंने पाठ्यपुस्तक में एक कहानी को पढ़ा है। तस्याम एकः बालः है, उसमें एक बच्चा, आसीत मैंने था, स पठने वह पढ़ने में अकुशलः आसीत, कुशल नहीं था। एकदा एक बार, स मार्गे उसने रास्ते में एकम कूपम अपश्यत एक कुआं देखा। कूपस्य ऊपरी कुएं के ऊपर, पाषाण शिलायाम पत्थर की चट्टान पर, एकम गर्तम दृष्टवा एक गड्ढा देख करके, बालाः तस्य विषय मात्रम आपृच्छत, बच्चे ने उसके बारे में माँ से पूछा।
माता अवदत माँ बोली, पाषाण शिलायाम पुनः पुनः घटस्थापनेन। पाषाण यानी पत्थर की शिला पर बार बार घड़ा रखने से ऐसा गर्ता निर्मिता, यह गड्ढा बन गया है। बालः अचिंतयत, बच्चे ने सोचा, यदि पाषाण शिलायाम, यदि पत्थर की शिला पर, ये पाषाण शिलायाम रिक्त स्थान में भरा हुआ, यदि पत्थर की शिला पर पुनः पुनः फिर से फिर से बार बार घटस्थापनेन घड़ा रखने से गर्ता अभवत गड्ढा बन गया। तरही मम मति अपि तो मेरी बुद्धि भी पुनः पुनः पठनेन बार बार पढ़ने से तीव्रा भविष्यति तेज हो जाएगी। एवं इस प्रकार से सह वह परिश्रमम कृत्वा मेहनत करके बुद्धिमान अभवत बुद्धिमान हो गया। आसाम करोमि आशा करता हूँ यत की कथाम पठित्वा कथा को पढ़ करके त्वम अपि पठनाय प्रेरित है भविष्यति, तुम भी पढ़ने के लिए प्रेरित हो जाओगे। पितृभ्याम माता पिता दोनों है यहाँ, पितृभ्याम दो पिता नहीं होते, माता पिता के चरणों में नमो नमः मैंने नमस्ते, भवता मित्रम आपका मित्र सुबोध। एक बार फिर से देख लें, परीक्षा भवन सस्नेह नमस्ते, यहाँ सब ठीक ठाक है। मैंने पाठ्य पुस्तक में एक कहानी पढ़ी, उसमें एक बालक था, वह पढ़ने में कुशल नहीं था। एक बार उसने रास्ते में एक कुआं देखा, कुएं के ऊपर पाषाण की शिला में एक गड्ढा देख करके बच्चे ने उसके बारे में माँ से पूछा। माता ने उत्तर दिया, पाषाण की शिला पर बार बार घड़ा रखने से वह गड्ढा बना। माँ बालक ने सोचा, यदि पाषाण की शिला पर बार बार घड़ा रखने से गड्ढा हो गया तो क्या बार बार मेरे पढ़ने से मेरी बुद्धि तेज नहीं हो जाएगी? एवं इस प्रकार से सह परिश्रम कृत्वा उसने मेहनत करके विद्या प्राप्त की और बुद्धिमान हो गया। आशा करता हूँ कि कथा को पढ़ करके तुम भी पढ़ने के लिए प्रेरित होंगे। माता पिता, आपके माता पिता के चरणों को नमस्कार। आपका प्यारा मित्र सुबोध। तो यहाँ ये दोनों पत्र कर लेंगे और इसको अच्छे तरीके से अपनी जो पुस्तक है उसमें ये रिक्त स्थान पूर्ति कर लेंगे, इन्हें समझ लेंगे। धन्यवाद।